Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ हरे प्याज की एक बहुत ही अच्छी recipe शेयर करने वाली हूँ। मीन्स प्याज की जो पत्तियाँ होती है spring ओनियन, उसकी मुठिया बना के दिखाने वाली हूँ। तो आप पूरी देखिएगा मेरी ये recipe और बहुत ही टेस्टी लगते हैं ये मुठिया खाने में। आप एक बार खाएँगे तो बार बार खाना चाहेंगे। तो देखिए मेरी ये recipe और आपको कैसी लगी ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में कमेंट्स करके। तो मुठिया बनाने के लिए सबसे पहले तो हमें चाहिए ये हरे प्याज प्याज की पत्तियाँ। और देखिए इसमें छोटे-छोटे से नीचे प्याज भी लगे हुए हैं। ये वाइट पार्ट जो है इसका भी यूज़ करेंगे हम और पत्तियों का भी यूज़ करेंगे और इन्हें बारीक बारीक चॉप करना है। और इधर देखिए ये मैंने हरा धनिया लिया है। ये देखिए हरा धनिया, दो हरी मिर्च ली है और एक टमाटो लिया है थोड़ा टेंगी टेस्ट आने के लिए। और इन दो इस, इन सारी चीज़ों को हम बारीक बारीक पीसेस में चॉप कर लेंगे। तो सबसे पहले मैं प्याज की पत्तियों का जो वाइट पार्ट है ये ये काट लेती हूँ। इन्हें अलग से काटना पड़ेगा, बारीक बारीक पीसेस में काटना पड़ेगा। तो देखिए कैसे काट रही हूँ मैं, ऐसे ऐसे एकदम बारीक बारीक पीसेस में काट लीजिए कुछ इस तरीके से। तो चलिए हम सारा काट के तैयार कर लेते हैं। तो ये देखिए प्याज की पत्तियाँ, वाइट पार्ट सब कुछ काट लिया है मैंने, हरा धनिया, टोमेटो सब कुछ काट लिया है बारीक बारीक पीसेस में। तो ये हरा धनिया और टमाटो भी हम इसी में मिला देते हैं जहाँ हमने प्याज की पत्तियाँ रखी है। अब हम इसमें सबसे पहले करेंगे नमक ऐड। नमक थोड़ा स्वाद अनुसार ही कीजिए आप। और इसे रोटी का आटा कैसे गूंथते हैं ना, वैसे मसल मसल के देखिए ऐसे रब करके इसे आटा गूंथे जैसे करना है। मीन्स पत्तियों को सॉफ्ट करना है और नमक ज़रूर डालिएगा, नमक डालने से ही ऐसी सॉफ्ट होती है। तो देखिए इसे मसल के मैंने कुछ ऐसा कर दिया है। और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ आधा चम्मच मिर्च चटपटा टेस्ट आने के लिए, आधा चम्मच हल्दी, और यहाँ पे मैंने जीरा पाउडर ऐड किया आधा चम्मच। और ये मैंने पांच प्रकार के अनाज का आटा लिया हुआ। तो ये आटा है सोयाबीन, ज्वार, बाजरा, चना और गेहूं का मिक्स, जो मैं विंटर सीज़न में बहुत यूज़ करती हूँ। और पांचों अनाज को मैंने मिला के पिसवा लिया है। आप चाहें तो चावल का आटा, गेहूं का आटा या कोई भी एक आटा यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए ये मैंने पूरा इसमें डाल दिया, थोड़ा सा बचा दिया है, देखते हैं ज़रूरत पड़ती है क्या। और इसको रोटी के आटे जैसे पूरा गूँथ लेंगे, उससे थोड़ा सॉफ्ट रखना होगा हमें। ये जो बचा था ये भी डाल देते हैं और अलग से पानी ऐड करने की हमें ज़रूरत नहीं है। तो देखिए ये गूँथ के तैयार कर लिया है और अलग से पानी नहीं ऐड करना है। उसी में जो पानी छूटेगा उसी में हमें ऐड करना है।
अब हाथ में लगा लिया हमने पानी और अब हम मुठिया बना लेंगे। तो देखिए मैं कैसे बनाती हूँ मुठिया। ऐसे हाथ में लेके ऐसा रोल कर लेंगे कुछ इस तरीके से। बहुत ही आसान है ये recipe और आपको मेरी ये recipe कैसी लगी बताइएगा ज़रूर। और जो न्यू है मेरे चैनल पे सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए विद बेल बटन के साथ। रेड कलर से सब्सक्राइब आएगा, उसके बाद बेल बटन आएगी, उसे ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि मेरी आने वाली नई नई वीडियो की नोटिफिकेशंस आपको मिल जाएंगी। मैं जो बनाती हूँ मेरी रेसिपीज़ आपको देखने को मिलेंगी। तो देखिए इस टाइप से हम सारे मुठिया तैयार कर लेंगे बना के। और इधर हमने एक पतीले में पानी चढ़ा दिया है और पानी गर्म हो गया है। पानी को गर्म होने दीजिएगा, देखिए। और इधर हमारे सारे मुठिया बनके तैयार हैं। चार मुठिया बने हैं। और एक जाली वाला बर्तन ले लीजिएगा, उस पर जमा दीजिएगा मुठिया और पतीले के ऊपर रख के ऐसे ढक दीजिएगा। तो पंद्रह मिनट बाद ही हम इसे खोल के देखते हैं। जाली वाली प्लेट पे ही रखिएगा फ्रेंड्स। तो देखिए चम्मच डाल के देख रहे हैं तो हमारे मुठिया पक गए हैं, चिपक नहीं रहा है। पंद्रह मिनट में ही ये मुठिया पक गए हैं। अब गैस का फ्लेम कर दिया है बंद और इन्हें पंद्रह बीस मिनट ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे हम। तो ये देखिए ठंडा होने छोड़ दिया और जाली वाली प्लेट का ही यूज़ कीजिएगा इसे स्टीम करने के लिए। और देखिए ये ठंडे हो गए अच्छी तरीके से, ये हमने निकाल लिया और पीसेस कर लेंगे हम इसके। अब धीरे धीरे से ऐसे पीसेस कर लीजिएगा। और आप इसे चाहें तो डीप फ्राई भी कर सकते हैं। मैं यहाँ पे सेलो फ्राई करूँगी। डीप फ्राई तो ये और भी टेस्टी लगते हैं पकोड़े के जैसे। तो ये देखिए आप इसे ब्रेकफास्ट में खा सकते हैं या फिर लंच या डिनर के साथ भी ले सकते हैं, बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। तो ये सारे मुठिया मैं चॉप कर लूँगी अब पीसेस में। ये देखिए ये कर लिया। इधर एक पैन में मैंने ऑयल गरम करने रखा है और ये ले लिया है मैंने तिल और ये राई के दाने और हींग का यूज़ करेंगे हम। हींग ऑप्शनल है। तो देखते हैं ऑयल गरम हुआ क्या। हाँ तो गर्म हो गया है। अब मैं इसमें ऐड कर देती हूँ मस्टर्ड मीन्स राई के दाने और तिल। देखिए तिल कैसे चटक रहा है, इसलिए मैंने इसके ऊपर ढक दिया है और गैस का फ्लेम कर दिया बंद ताकि तिल जले ना। और ये जो मुठियाँ हमने काट के रखी बनाई है, ये सारे इसमें ऐड कर देंगे।
और इन्हें अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। गैस का फ्लेम थोड़ी देर के लिए जला देंगे हम। अच्छी तरीके से धीरे धीरे मिक्स कर लीजिए। बहुत ही यम्मी और टेस्टी होते हैं ये, आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा। देखिए यहाँ मैंने गैस का फ्लेम चालू कर दिया है सिर्फ पाँच मिनट के लिए और बहुत ही आसान है ये recipe. देखिए ऐसे अलटते पलटते हुए सब तरफ से इन्हें सेक लेंगे। मैं फिर से बता रही हूँ कि आप इसे डीप फ्राई करके भी खा सकते हैं, वो भी बहुत टेस्टी लगते हैं। तो हमारे मुठिया है खाने के लिए तैयार। आप बनाइए, खाइए, अपनी फैमिली को खिलाइए और मुझे बताइए कि कैसी बने थे ये। Thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट recipe के साथ।